नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर ब्रजेश और आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि how to end the home isolation और how to end the home quarantine. तो अगर आप घर पे हैं, आप घर पे क्वारंटीन हैं या तो आप घर पे आइसोलेट हैं और आप ट्रीटमेंट ले रहे हैं, तो आपको कब घर से बाहर निकलना चाहिए और आप कब दूसरों के लोगों के साथ आप घुल मिल सकते हैं। तो इसकी तीन स्ट्रेटेजी पाई गई है। सबसे पहले आती है आपकी सिम्टम बेस्ड स्ट्रेटेजी, दूसरी आती है आपकी टाइम बेस्ड स्ट्रेटेजी और तीसरी आती है आपकी टेस्ट बेस्ड स्ट्रेटेजी। तो आ, कई ऐसे किस्सों में अगर आप बिना कोविड का टेस्ट कराए, मतलब कि अगर आपका कोविड का टेस्ट आपको बाद में नेगेटिव आया आ, या नेगेटिव आया उसके बाद ही आप आ, अपने आप को HOME ISOLATION से या तो होम क्वारंटीन से बाहर निकाल सकते हो। इसके लिए आपको कोई भी दूसरी बार टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है। इसके लिए हम यूज़ करते हैं सिम्टम बेस्ड स्ट्रेटेजी का या तो फिर टाइम बेस्ड स्ट्रेटेजी का। टाइम बेस्ड स्ट्रेटेजी में ऐसा है कि अगर आपको जब सिम्टम्स हुआ था उसके उस दिन से लेकर आप दस दिन हो गए हैं और दस दिन में आपको सारे सिम्टम्स ठीक हो चुके हैं, आपको कोई तकलीफ़ नहीं है, तो आप अपने आप को घर से बाहर निकाल सकते हैं। दूसरी आती है अगर आपको पिछले तीन दिनों में अगर आपको कंटिन्यूसली एक दिन भी बुखार नहीं आया है तो भी आप अपने आप को घर से बाहर निकाल सकते हैं या तो आपका HOME ISOLATION आप वहाँ पे एंड कर सकते हैं। आपको जो भी सिम्टम है जो शुरुआत में थे, जैसे कि बुखार है, खांसी है, सर्दी है, गले में कोई तकलीफ़ है या सांस लेने में तकलीफ़ है, सबसे ज़्यादा सीरियस सिम्टम्स को हम मानते हैं सांस में तकलीफ़, खांसी और बुखार का होना या बहुत ही थकावन होना। तो इस दस दिनों में या तो आपके ट्रीटमेंट के दौरान या तो आप जितने दिनों तक आप होम क्वारंटीन या होम आइसोलेट रहे हो उस दौरान अगर आपके सिम्टम्स सारे अच्छे हो गए हैं, आपको और कोई तकलीफ़ नहीं हुई है और पिछले तीन दिनों से आपको बुखार नहीं आया है, तो आप अपना HOME ISOLATION आप वहाँ पे एंड कर सकते हैं। लास्ट में आता है हमारा test based strategy. Test base का मतलब होता है कि अगर आप पहले कोविड पॉजिटिव थे, आपने टेस्ट करवाया है, तो अगर आप ट्रीटमेंट के बाद अगर आप अपना कोविड का टेस्ट वापस कराते हो और आपका कोविड का टेस्ट नेगेटिव आता है तो लगातार दो दिनों तक अपार्ट फ्रॉम ट्वेंटी फोर आवर्स, मतलब आप दो दिन कराओ तो हर दो पहले और दूसरे दिन आपका कोविड का टेस्ट जो हम पीसीआर बेस्ड करते हैं, तो आपका पीसीआर टेस्ट अगर आपका कंटिन्यूसली दो दिनों तक कॉन्सिक्यूटिवली अगर आपका नेगेटिव आता है तो भी आप अपना होम क्वारंटीन या होम आइसोलेट आपका एंड आराम से आप कर सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि इतने दिनों के बाद आप आपका वायरस का शेडिंग हंड्रेड परसेंट तो कम नहीं हो जाता है, लेकिन इतना तो हो ही जाता है कि आप दूसरों को इन्फेक्ट करने के चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। एक चीज़ यहाँ पे इम्पोर्टेंट ये है, जो लोग बोलते हैं होम क्वारंटीन, मतलब कि जहाँ जो लोग सिर्फ इन्फेक्ट होने के इन्फेक्ट हुए हैं तो मतलब कि जो लोग सिर्फ एक्सपोज हुए हैं और उन्होंने तुरंत ही अपने आप को क्वारंटीन कर लिया है। क्वारंटीन का पीरियड रहता है चौदह दिन का। चौदह दिन के अगर आपको कोई भी सिम्टम्स नहीं आता है या तो आपको शुरुआती कुछ सिम्टम्स हुए थे जो बहुत ही माइल्ड थे और चौदह दिन के अंदर वो सारे सिम्टम्स एकदम सही हो गए, तो आ, और आपने अगर टेस्ट भी नहीं भी करवाया है तो आप सिर्फ एक्सपोजर के बेस पे जहाँ पे अपने आप को क्वारंटीन करते हो तो आप, आप आफ्टर फोर्टीन डेज अपने आप को घर से बाहर निकाल सकते हो, तो वहाँ पे भी रिस्क बहुत ही कम हो जाता है। स्पेशल इंपॉर्टेंस देना है इस बात को कि जैसे कई लोग होते हैं जहाँ जिन लोगों का वायरस का सेटिंग ज़्यादा हो जाता है, मतलब कि ऐसे लोग जिनका वायरस का लोड ज़्यादा होता है और वो ज़्यादा दिनों तक वायरस दूसरे लोगों को फैला सकते हैं, जैसे कि हेल्थ केयर वर्कर्स हैं और दूसरे वो लोग जिनकी इम्यूनिटी बहुत ही कम है, जैसे कि जिनकी इम्यूनिटी कम है, जैसे डायबिटीज़ है, जिनको एचआईवी है, जिनको टीबी की मरीज़ है, जिनकी पहले से ही शरीर बहुत ही मालनरिश है, या तो जिनको इम्यूनोलॉजिकल डिजीज़ हैं और उनको कोई इम्यूनिटी को ख़त्म करने वाली दवाइयाँ चल रही हैं, जिसको हम बोलते हैं एंटी इम्यूनोलॉजिकल ड्रग्स, तो ऐसी लोगों का वैसे ही इम्यूनिटी कम होती है, तो वो लोग कम्युनिटी में वायरस को ज़्यादा दिनों तक स्प्रेड कर सकते हैं। ऐसे लोगों को हम आ, मानते हैं कि उनको 10 दिन तक, उनको दस दिन से ज़्यादा ही टाइम लेना चाहिए। इन लोगों को कितने दिनों तक हमें आइसोलेट या क्वारंटीन करना है, मतलब उनको कितने लंबे दिनों तक उनको रोके रखना है कि कम्युनिटी में ना जाए, ये तो अभी ये फिक्स नहीं है, लेकिन ये ज़रूर है कि वो लोगों को कुछ ज़्यादा ही प्रिकॉशन लेने चाहिए ताकि एक्सटेंडेड टाइम ऑफ पीरियड लेने के बाद भी वो दूसरों को फैलाए नहीं। तो उसके लिए ये लोग जैसे कि हेल्थ केयर वर्कर्स है, डॉक्टर्स हैं, नर्सिस हैं, ब्रदर्स हैं, जो भी स्वीपर्स हैं, ये लोग और जिनकी इम्यूनिटी बहुत ही कम है, इन लोगों को एक्स्ट्रा वन वीक या टू वीक अपने आप को होम आइसोलेट या तो होम क्वारंटीन करना चाहिए ताकि ये कम्युनिटी को बचा सके दूसरे लोगों को फैलने से। Thank you.